क्या आप जानते हैं कि इस बार BORDER-GAVASKar TROPHY में टीम इंडिया में कौन-कौन से नए चेहरे शामिल हुए हैं? कौन बनेगा अगला स्टार? चलिए इस वीडियो में जानते हैं। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच प्रतिष्ठित BORDER-GAVASKar TROPHY का आगाज 22 नवंबर से होने जा रहा है और इस बार टीम इंडिया में कुछ नए चेहरे शामिल किए गए हैं। अनुभवी खिलाड़ियों से लेकर ऐसे उभरते सितारे तक जो अभी टेस्ट में अपना डेब्यू करने वाले हैं। चयनकर्ताओं ने इस बार एक शानदार मिश्रण चुना है। तो चलिए जानते हैं इन नए खिलाड़ियों के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं बंगाल के भरोसेमंद ओपनर अभिमन्यु ईश्वरन की। शानदार प्रदर्शन और कंसिस्टेंसी के साथ 7600 से ज्यादा फर्स्ट क्लास रन और लगभग 50 की औसत से उन्होंने टीम में जगह बनाई है। ईश्वरन ने ऋतुराज गायकवाड़ और साई सुदर्शन जैसे प्रतिभाशाली खिलाड़ियों को पीछे छोड़ दिया है। अब बात करते हैं वॉशिंगटन सुंदर की, जो लगभग 1329 दिनों बाद टेस्ट टीम में वापसी कर रहे हैं। उन्होंने पुणे में न्यूजीलैंड के खिलाफ अपनी बॉलिंग से खूब सुर्खियां बटोरी थीं। अब देखना होगा कि सुंदर को इस सीरीज में मौका मिलेगा या नहीं। और अब आते हैं नीतीश कुमार रेड्डी पर। IPL में सनराइजर्स हैदराबाद के लिए खेलते हुए नीतीश ने अपने हरफनमौला खेल से सबको प्रभावित किया है। अभी तक टेस्ट डेब्यू नहीं किया है, लेकिन अगर मौका मिला तो नीतीश कुछ कमाल कर सकते हैं। प्रसिद्ध कृष्णा भी टीम में वापसी कर रहे हैं। उनकी लंबाई और गति उन्हें भारतीय पेस अटैक का अनूठा हिस्सा बनाती है। देखना दिलचस्प होगा कि ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ वो किस तरह का प्रदर्शन करते हैं। और आखिरी नाम है हर्षित राणा का, जो पहली बार टीम इंडिया के लिए चुने गए हैं। IPL में केकेआर के लिए उन्होंने जबरदस्त प्रदर्शन किया था और अब उन्हें Test Cricket में अपनी प्रतिभा दिखाने का मौका मिल सकता है। तो दोस्तों, ये हैं वो नए चेहरे जो BORDER-GAVASKar TROPHY में टीम इंडिया का हिस्सा होंगे। आपको क्या लगता है, इनमें से कौन सा खिलाड़ी इस सीरीज में अपना जलवा दिखाएगा? हमें कमेंट्स में बताएं और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूलें। cricket से जुड़ी हर नई जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।